क्या ओपन हार्ट सर्जरी रोबोट से की जाती है? तो यस, बिल्कुल की जा सकती है और ये बहुत ही एडवांस तरीका है ओपन हार्ट सर्जरी करने के लिए और बहुत सेफ है क्योंकि ये रोबोट इसमें काम कर रहा होता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि वहाँ पे डॉक्टर का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता या कार्डियक सर्जन का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होता, रोबोट अकेले अपने आप सर्जरी कर लेता है, बल्कि दो डॉक्टर की इसमें टीम होती है। ये दोनों मिलके रोबोट को ऑपरेट कर रहे होते हैं और जहाँ जैसे जिस तरीके की सर्जरी करनी है उस तरीके से ये सर्जरी करते हैं। रोबोटिक सर्जरी बहुत ही एडवांस टेक्निक है और बड़ी लिमिटेड जगह इसके ऑप्शंस अवेलेबल हैं, लेकिन ये बहुत ही सेफ़ और कहीं ना कहीं इसका जो सक्सेस रेट है वो काफ़ी अच्छा है। कई बार जब वॉल्व्स में या तो वॉल्व फैल जाए या तो सिकुड़ जाए या जो उसके लीफलेट हैं वॉल्व के वो ठीक से काम ना करें तो वॉल्व को रिपेयर या रिप्लेस करने में भी रोबोटिक सर्जरी का काफ़ी बड़ा रोल है, चाहे वो valve replacement हो चाहे वो valve repair की सर्जरी हो। valve repair कब किया जाता है कि अगर मान लीजिए थोड़ा सा डिफेक्ट है या रिगर्जिटेशन हो रहा है, यानी कि रिगर्जिटेशन का मतलब होता है कि जैसे ब्लड को आगे जाना चाहिए, वॉल्व बंद होने के बाद ब्लड पीछे नहीं जाना चाहिए, अगर ब्लड पीछे जाता है तो उसको रिगर्जिटेशन कहते हैं। लेकिन अगर वॉल्व पतला हो जाए तो जिस नॉर्मल फ्लो से ब्लड आगे जाता है अगर उस नॉर्मल फ्लो से ना जाए और ये नैरो हो जाए वॉल्व, और इसको वॉल्व का स्टेनोसिस कहा जाता है। ये aortic valve में भी हो सकता है, mitral valve में भी हो सकता है। हार्ट में चार वॉल्व होते हैं तो किसमें भी ये रिगर्जिटेशन या स्टेनोसिस हो सकता है। तो इसके लिए जो सर्जन है वो रोबोट की मदद से माइक्रो इंसिजन्स लगा के और माइक्रो इंस्ट्रूमेंट्स को यूज़ करके या तो पूरे वॉल्व को ही रिप्लेस कर देता है, लेकिन कई बार अगर छोटा सिर्फ रिपेयर की ज़रूरत होती है तो वॉल्व के रिपेयर करने से भी बात बन जाती है। बहुत से लोगों में ये जो बीमारी है कॉन्जेनाइटल हार्ट डिजीज़ के तौर पे भी डेवलप होती है या बाद में रूमेटिक हार्ट डिजीज़ के तौर पे भी जो वॉल्व के लीफलेट्स हैं या जो हार्ट के वॉल्व्स हैं वो ख़राब होने लगते हैं और प्रॉपर तरीके से काम नहीं करते हैं, तो उस समय सर्जरी करने की ज़रूरत पड़ती है। अभी तक अक्सर जो है ये ओपन हार्ट सर्जरीज होती हैं, लेकिन अब रोबोटिक सर्जरी आने से इसमें भी एक नेक्स्ट लेवल की परफेक्शन और आउटकम आने लगे हैं। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, जानकारी भरा लगा होगा। अगर वाकई आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक कर लें, शेयर कर लें। आप वीडियो देखते ज़रूर हैं बट सब्सक्राइब नहीं करते, ऐसा ना करें, सब्सक्राइब भी कर लें सो that मेरा भी मोटिवेशन बना रहे, और बेल आइकन का बटन भी दबा लें सो that आपको इस तरह के मेडिकल इन्फॉर्मेटिव वीडियोस समय पे मिलते रहें। Thank you.